महरास्ट में केबिनेट मिनिस्टर नारायन राने के बेटे नितेस राने को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है नितेस राने को ऊपर एक संतोस प्रवनाम के बेक्ति के ऊपर जान लेवा हमला कराने का आरूप लगाया गया है जिसके बाद इनके खिलाप में कंकावली प्लीस टेशन में एक फाईयार दजख राया गया था जिसके बाद जो प्रारम्भिक जाच थी उसमें ये पाया गया है कि नितेस राने जो है इस पूरे के पूरे केस में इंवाल्व हैं और इस पर जो है काफी ज़्यादा बवाल भी मचा हुआ है वहीं जो नारायन राने हैं उनके दोरा लगातर दावा किया जा रहा है कि सिवसेना की जो पार्टी है वो अपनी सक्ती का उप्योग कर रही है अपने पावर का यूच कर रही है और उनके बेटे को फसाने की कोशि अधाखिल की जिस पर अभी कुछ दिनों पहले ही एक बार सुनवाई हुई थी लेकिन उस टाइम भी फायषला नहीं लिया गया था कोड की दोरा और आज फिर से इस केस पर सुनवाई की गई है मतलब कि अब जो है मुंबई हाई कोट के दोरा इस पर बारा जनुवरी को फैसला लिया जाएगा कि नितेस राने की गरपतारी को मंजूरी दी जाए या उनको जो है अंत्रिम प्रोटेक्शन प्रोवाइट कर दिया जाए वाइद वे महाराज गुवर्मेंट के दोरा भी यही बात बोली गई है कि वो जो है बारा जनुवरी तक नितेस राने के ऊपर कोई भी कारवाई नहीं करेंगे वैसे अगर माना जाया तो यह बहुत ही कॉमन सी बात है क्योंकि कोई भी बड़ा मंत्री जाए किसी भी पार्टी का हो जब किसी बिधाय क्या मंत्री के ऊपर क चला ही जाता है और लगातार वो जो है एक के बाद एक तारीख पर तारीख चलता रहता है उस पर कोई कारवाई नहीं होती है आपका क्या ओपिनियन है बाइदावे इस पर आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा तेयर करें